धर्मात्मा कुंती नंदन ने देखा, Draupadi के मुख की कांति फीकी पड़ गई है और उसका शरीर कृश हो गया है। तब वे उसे अंक में लेकर शोकातुर हो विलाप करने लगे। युधिष्ठिर बोले, अहो, जो सुरक्षित सदनों में सुसज्जित सुकोमल शैया पर शयन करने योग्य है, वह सुख भोगने की अधिकारिणी परम सुंदरी कृष्णा आज पृथ्वी पर कैसे सो रही है? नमस्कार। अगर आप किसी कारणवश मुझे सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो लाइक अवश्य कीजिएगा। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय तदनंतर संपूर्ण धनुर्धरों में अग्रगण्य वे अमित तेजस्वी शूरवीर Pandav धनुष बाण, तरकस, ढाल और तलवार लिए हाथों में गोह के चमड़े के बने दस्ताने पहने और श्रेष्ठ ब्राह्मणों को आगे किए Draupadi के साथ Gandhamadan parvat की ओर प्रस्थित हुए। पर्वत के शिखर पर उन्होंने बहुत से सरोवर, सरिताएं, पर्वत, वन तथा घनी छाया वाले वृक्ष देखे। उन्हें कितने ही ऐसे स्थान दृष्टिगोचर हुए जहां सदा फल और फूलों की बहुतायत रहती है। उन प्रदेशों में देवऋषियों के समुदाय निवास करते थे। वीर Pandav अपने मन को परमात्मा के चिंतन में लगाकर फल मूल का आहार करते हुए ऊंचे नीचे विषम संकटपूर्ण स्थानों में विचर रहे थे। मार्ग में उन्हें नाना प्रकार के मृग समूह दिखाई देते थे, जिनकी संख्या बहुत थी। इस प्रकार उन महात्मा Pandavon ने गंधर्वों और अप्सराओं की प्रिय भूमि, किन्नरों की क्रीड़ास्थली तथा ऋषियों, सिद्धों और देवताओं के निवासस्थान Gandhamadan parvat की घाटी में प्रवेश किया। राजन, वीर Pandavon के Gandhamadan parvat पर पदार्पण करते ही प्रचंड आंधी के साथ बड़े जोर की वर्षा होने लगी। फिर धूल और पत्तों से भरा हुआ बड़ा भारी बवंडर उठा, जिसने पृथ्वी, अंतरिक्ष तथा स्वर्ग को भी सहसा आच्छादित कर दिया। धूल से आकाश के ढक जाने से कुछ भी सूझ नहीं पड़ता था, इसलिए वे एक दूसरे से बातचीत भी नहीं कर पाते थे। अंधकार ने आंखों पर पर्दा डाल दिया था, जिससे Pandav लोग एक दूसरे के दर्शन से भी वंचित हो गए थे। भारत, पत्थरों का चूर्ण बिखेरती हुई वायु उन्हें कहीं से कहीं खींचे लिए जाती थी। प्रचंड वायु के वेग से टूटकर निरंतर धरती पर गिरने वाले वृक्षों तथा अन्य झाड़ों का भयंकर शब्द सुनाई पड़ता था। हवा के झोंके से मोहित होकर वे सब के सब मन ही मन सोचने लगे कि आकाश तो नहीं फट पड़ा, पृथ्वी तो कहीं विदीर्ण नहीं हो गई, अथवा कोई पर्वत तो कहीं फटा जा रहा है।
तत्पश्चात वे रास्ते के आसपास के वृक्षों, मिट्टी के ढेरों और ऊंचे नीचे स्थानों को हाथों से टटोलते हुए हवा से डरकर यत्र तत्र छिपने लगे। उस समय महाबली भीमसेन हाथ में धनुष लिए Draupadi को अपने साथ रखकर एक वृक्ष के सहारे खड़े हो गए। धर्मराज युधिष्ठिर और पुरोहित धौम्य अग्निहोत्र की सामग्री लिए उस महान वन में कहीं जा छिपे। सहदेव पर्वत पर ही कहीं सुरक्षित स्थान में छिप गए। नकुल अन्य अन्य ब्राह्मण लोग तथा महातपस्वी लोमर्षि भी भयभीत होकर जहां तहां वृक्षों की आड़ लेकर छिपे रहे। थोड़ी देर में जब वायु का वेग कुछ कम हुआ और धूल उड़नी बंद हो गई, उस समय बड़ी भारी जलधारा बरसने लगी। तदनंतर वज्रपात के समान मेघों की गड़गड़ाहट होने लगी और मेघमालाओं में चारों ओर चंचल चमक वाली बिजलियां संचरण करने लगी। तत्पश्चात तीव्र वायु से प्रेरित हो समस्त दिशाओं को आच्छादित करती हुई ओलों सहित जल की धाराएं अविराम गति से गिरने लगी। महाराज, वहां चारों ओर बिखरी हुई जलराशि समुद्र कामिनी नदियों के रूप में प्रकट हो गई, जो मिट्टी मिल जाने से मलिन दिख पड़ती थी। उसमें झाग उठ रहे थे। फेन रूपी नौका से व्याप्त अगाध जल समूह को बहाती हुई सरिताएं टूटकर गिरे हुए वृक्षों को अपनी लहरों से समेटकर जोर जोर से हर हर ध्वनि करती हुई बह रही थी। भारत, थोड़ी देर बाद जब तूफान का कोलाहल शांत हुआ, वायु का वेग कम हो एवं सम हो गया, पर्वत का सारा जल बहकर नीचे चला गया और बादलों का आवरण दूर हो जाने से सूर्यदेव प्रकाशित हो उठे। उस समय वे समस्त वीर Pandav धीरे धीरे अपने स्थान से निकले और Gandhamadan parvat की ओर प्रस्थित हो गए। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, महात्मा Pandav अभी कोस पर ही गए होंगे कि पांचाल राजकुमारी तपस्विनी Draupadi सुकुमारता के कारण थक कर बैठ गई। वह पैदल चलने योग्य कदापि नहीं थी। उस भयानक वायु और वर्षा से पीड़ित हो दुखमग्न होकर वह मूर्छित होने लगी थी। घबराहट से कांपती हुई कजरारे नेत्रों वाली कृष्णा ने अपने गोल गोल और सुंदर हाथों से दोनों जांघों को थाम लिया। हाथी की सूंड के समान चढ़ाव उतार वाली परस्पर सटी हुई जांघों का सहारा ले केले के वृक्ष की भांति कांपती हुई वह सहसा पृथ्वी पर गिर पड़ी। सुंदर अंगों वाली Draupadi को टूटी हुई लता की भांति गिरते देख बलशाली नकुल ने दौड़कर उसे थाम लिया।
तत्पश्चात नकुल ने कहा, भरत कुलभूषण महाराज, यह श्याम नेत्र वाली पांचाल राजकुमारी Draupadi थक कर धरती पर गिर पड़ी है। आप आकर इसे देखिए। राजन, यह मंदगति से चलने वाली देवी दुख सहन करने की योग्य नहीं है, तो भी इस पर महान दुख आ पड़ा है। रास्ते के परिश्रम से यह दुर्बल हो गई है। आप आकर इसे सांत्वना दे। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय नकुल की यह बात सुनकर राजा युधिष्ठिर अत्यंत दुखी हो गए और भीम तथा सहदेव के साथ सहसा वहां दौड़े आए। धर्मात्मा कुंती नंदन ने देखा, Draupadi के मुख की कांति फीकी पड़ गई है और उसका शरीर कृश हो गया है। तब वे उसे अंक में लेकर शोकातुर हो विलाप करने लगे। युधिष्ठिर बोले, अहो, जो सुरक्षित सदनों में सुसज्जित सुकोमल शैया पर शयन करने योग्य है, वह सुख भोगने की अधिकारिणी परम सुंदरी कृष्णा आज पृथ्वी पर कैसे सो रही है? जो सुख के श्रेष्ठ साधनों का उपभोग करने योग्य है, उसी Draupadi के ये दोनों सुकुमार चरण और कमल की कांति से सुशोभित मुख आज मेरे कारण कैसे काले पड़ गए हैं। मुझ मूर्ख ने द्यूत क्रीड़ा की कामना में फंसकर ये क्या कर डाला। अहो, सहस्त्रों मृग समूहों से भरे हुए इस भयानक वन में Draupadi को साथ लेकर हमें विचरना पड़ रहा है। इसके पिता राजा द्रुपद ने इस विशाल लोचना Draupadi को यह कहकर हमें प्रदान किया था कि कल्याणी, तुम पांडवों को पति रूप में पाकर सुखी होगी, परंतु मुझ पापी की करतूतों से वह सब ना पाकर वह परिश्रम, शोक और मार्ग के कष्ट से कृश होकर आज धरती पर पड़ी हुई सो रही है। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, धर्मराज युधिष्ठिर जब इस प्रकार विलाप कर रहे थे, उसी समय धौम्य आदि समस्त श्रेष्ठ ब्राह्मण भी वहां आ पहुंचे। उन्होंने महाराज को आश्वासन दिया और अनेक प्रकार के आशीर्वाद देकर उन्हें सम्मानित किया। तत्पश्चात वे राक्षसों का विनाश करने वाले मंत्रों का जप तथा शांति कर्म करने लगे। महर्षियों द्वारा शांति के लिए मंत्रपाठ होते समय पांडवों ने अपने शीतल हाथों से बार बार Draupadi के अंगों को सहलाया। जल का स्पर्श करके बहती हुई शीतल वायु ने भी उसे सुख पहुंचाया। इस प्रकार कुछ आराम मिलने पर पांचाल राजकुमारी Draupadi को धीरे धीरे चेत हो आया। होश में आने पर दीनावस्था में पड़ी हुई तपस्विनी Draupadi को पकड़कर पांडवों ने मृग चर्म के बिस्तर पर सुलाया और उसे विश्राम कराया।
नकुल और सहदेव ने धनुष की रगड़ के चिन्ह से सुशोभित दोनों हाथों द्वारा उसके लाल तलवों से युक्त और उत्तम लक्षणों से अलंकृत दोनों चरणों को धीरे धीरे दबाया। फिर कुरुश्रेष्ठ धर्मराज युधिष्ठिर ने भी द्रौपदी को बहुत आश्वासन दिया और भीमसेन से इस प्रकार कहा, महाबाहो भीम, यहाँ बहुत से ऊंचे नीचे पर्वत हैं जिन पर चलना बर्फ के कारण अत्यंत कठिन है। उन पर द्रौपदी कैसे जा सकेगी? भीमसेन ने कहा, पुरुष रत्न महाराज, आप मन में खेद न करें। मैं स्वयं राजकुमारी द्रौपदी, नकुल सहदेव और आपको भी ले चलूंगा। हिडिंबा का पुत्र Ghatotkach भी महान पराक्रमी है। वह मेरे ही समान बलवान है और आकाश में चल फिर सकता है। अनघ, आपकी आज्ञा होने पर वह हम सबको अपनी पीठ पर बिठाकर ले जाएगा। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, तदनंतर धर्मराज की आज्ञा पाकर भीमसेन ने अपने राक्षस पुत्र का स्मरण किया। पिता के स्मरण करते ही धर्मात्मा Ghatotkach हाथ जोड़े हुए वहां उपस्थित हुए। उस महाबाहु वीर ने पांडवों तथा ब्राह्मणों को प्रणाम करके उनके द्वारा सम्मानित हो अपने भयंकर पराक्रमी पिता भीमसेन से कहा, महाबाहो, आपने मेरा स्मरण किया है और मैं शीघ्र ही सेवा की भावना से आया हूं। आज्ञा दीजिए, मैं आपका सब कार्य अवश्य ही पूर्ण करूंगा। यह सुनकर भीमसेन ने राक्षस Ghatotkach को हृदय से लगा लिया। युधिष्ठिर बोले, अत्यंत भयानक पराक्रम दिखाने वाले भीम, तुम्हारा औरस पुत्र राक्षस श्रेष्ठ Ghatotkach धर्मज्ञ, बलवान, शूरवीर, सत्यवादी तथा हम लोगों का भक्त है। यह हमें शीघ्र उठा ले चले, जिससे भीमसेन तुम्हारे पुत्र Ghatotkach द्वारा शरीर से किसी प्रकार की क्षति उठाए बिना ही मैं द्रौपदी सहित Gandhamadan parvat पर पहुंच जाऊं। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, भाई की इस आज्ञा को शिरोधार्य करके नरश्रेष्ठ भीमसेन ने अपने पुत्र शत्रुसूदन Ghatotkach को इस प्रकार आज्ञा दी। अपराजित और आकाशचारी हिडिंबानंदन, तुम्हारी माता द्रौपदी बहुत थक गई हैं। तुम बलवान एवं इच्छानुसार सर्वत्र जाने में समर्थ हो, अतः इसे आकाश मार्ग से ले चलो। बेटा, तुम्हारा कल्याण हो। इसे कंधे पर बैठाकर हम लोगों के बीच रहते हुए आकाश मार्ग से इस प्रकार धीरे धीरे ले चलो, जिससे इसे तनिक भी कष्ट ना हो।
Ghatotkach बोला, अनघ, मैं अकेला रहूँ तो भी धर्मराज युधिष्ठिर, पुरोहित धौम्य, माता Draupadi और चाचा नकुल सहदेव को भी वहन कर सकता हूँ। फिर आज तो मेरे और भी बहुत से संगी साथी उपस्थित हैं। इस दशा में आप लोगों को ले चलना कौन बड़ी बात है। मेरे सिवा दूसरे भी सैकड़ों शूरवीर, आकाशचारी और इच्छानुसार रूप धारण करने वाले राक्षस मेरे साथ हैं। वे ब्राह्मणों सहित आप सब लोगों को एक साथ वहन कर सकेंगे। ऐसा कहकर वीर Ghatotkach तो Draupadi को लेकर पांडवों के बीच में चलने लगा और दूसरे राक्षस पांडवों को भी अपने अपने कंधों पर बिठाकर ले चले। अनुपम तेजस्वी महर्षि लोमश अपने ही प्रभाव से दूसरे सूर्य की भांति सिद्ध मार्ग अर्थात आकाश मार्ग से चलने लगा। राक्षस राज Ghatotkach की आज्ञा से अन्य सब ब्राह्मणों को भी अपने अपने कंधे पर चढ़ाकर वे भयंकर पराक्रमी राक्षस साथ साथ चलने लगे। इस प्रकार अत्यंत रमणीय वन और उपवनों का अवलोकन करते हुए वे सब लोग विशाला बद्री अर्थात बद्री का आश्रम तीर्थ की ओर प्रस्थित हुए। उन महावेगशाली और तीव्र गति से चलने वाले राक्षसों पर सवार हो वीर पांडवों ने उस विशाल मार्ग को इतनी शीघ्रता से तय कर लिया, मानो वह बहुत छोटा हो। उस यात्रा में उन्होंने मलेच्छों से भरे हुए बहुत से ऐसे देश देखे जो नाना प्रकार के रत्नों के खानों से युक्त थे। वहाँ उन्हें नाना प्रकार के धातुओं से व्याप्त कितने ही शाखा पर्वत दृष्टिगोचर हुए। उन पर्वतीय शिखरों पर बहुत से विद्याधर, वानर, किन्नर, किमपुरुष और गंधर्व चारों ओर निवास करते थे। मोर, चमरी गाय, वानर, रुरुमृग, सुअर, गव्य और भैंस आदि पशु यहाँ विचर रहे थे। गव्य गौ के समान एक प्रकार का जंगली पशु है जिसके गल कंबल नहीं होता। शायद यहाँ नीलगाय की बात हो रही है। वहाँ सब ओर बहुत सी नदियाँ बह रही थी। अनेक प्रकार के असंख्य पक्षी विचर रहे थे। वह स्थान नाना प्रकार के मृगों से सेवित और वानरों से सुशोभित था। वह पर्वतीय प्रदेश मतवाले विहंगों और अगणित वृक्षों से युक्त था। पांडवों ने उत्तम समृद्धि से संपन्न बहुत से देशों को लांघ कर भांति भांति के आश्चर्यजनक दृश्यों से सुशोभित पर्वत श्रेष्ठ Kailash का दर्शन किया। उसी के निकट उन्हें भगवान नर नारायण का आश्रम दिखाई दिया, जो नित्य फल फूल देने वाले दिव्य वृक्षों से अलंकृत था।
वहीं वह विशाल एवं मनोरम बद्री भी दिखाई दी, जिसका स्कंद अर्थात तना गोल था। वह वृक्ष बहुत ही चिकना, घनी छाया से युक्त और उत्तम शोभा से संपन्न था। उस शुभ वृक्ष के सघन कोमल पत्ते भी बहुत चिकने थे। उसकी डालियां बहुत बड़ी और बहुत दूर तक फैली हुई थी। वह वृक्ष अत्यंत कांति से संपन्न था। उसमें अत्यंत स्वादिष्ट दिव्य फल अधिक मात्रा में लगे हुए थे। उन फलों से मधु की धारा बहती रहती थी। उस दिव्य वृक्ष के नीचे महर्षियों का समुदाय निवास करता था। वह वृक्ष सदा मदोन्मत्त एवं आनंद विभोर पक्षियों से परिपूर्ण रहता था। उस प्रदेश में डांस और मच्छरों का नाम नहीं था। फल मूल और जल की बहुतायत थी। वहां की भूमि हरी हरी घास से ढकी हुई थी। देवता और गंधर्व वहां वास करते थे। उस प्रदेश का भूभाग स्वभावतः समतल और मंगलमय था। उस हिमाच्छादित भूमि का स्पर्श अत्यंत मृदु था। उस देश में कांटों का कहीं नाम नहीं था। ऐसे पावन प्रदेश में वह विशाल बद्री वृक्ष उत्पन्न हुआ था। उसके पास पहुंचकर वे सब महात्मा Pandav उन श्रेष्ठ पांडवों के साथ राक्षसों के कंधों से धीरे धीरे उतरे। राजन, तदनंतर ब्राह्मणों सहित पांडवों ने एक साथ भगवान नर नारायण के उस रमणीय स्थान का दर्शन किया, जो अंधकार एवं तमोगुण से रहित तथा पुण्यमय है। वृक्षों की सघनता के कारण सूर्य की किरणें उसका स्पर्श नहीं कर पाती। वह आश्रम भूख, प्यास, सर्दी और गर्मी आदि दोषों से रहित और संपूर्ण शोकों का नाश करने वाला था। महाराज, वह पावन तीर्थ महर्षियों के समुदाय से भरा हुआ और ब्राह्मी श्री से सुशोभित था। धर्महीन मनुष्यों का वहां प्रवेश पाना अत्यंत कठिन था। वह दिव्य आश्रम देव पूजा और होम से अर्चित था। उसे झाड़ बुहार कर अच्छी तरह लीपा गया था। दिव्य पुष्पों के उपहार सब ओर से उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। विशाल अग्निहोत्र गृहों और श्रुक, श्रुवा आदि सुंदर यज्ञ पात्रों से व्याप्त वह पावन आश्रम जल से भरे हुए बड़े बड़े कलशों और बर्तनों से सुशोभित था। वह सब प्राणियों की शरण लेने योग्य था। वहां वेद मंत्रों की ध्वनि गूंजती रहती थी। वह दिव्य आश्रम सबके रहने योग्य और थकावट को दूर करने वाला था।
वह शोभा संपन्न आश्रम अवर्णनीय था। देवोचित कार्यों का अनुष्ठान उसकी शोभा बढ़ाता था। उस आश्रम में फलमूल खाकर रहने वाले कृष्ण मृग चर्मधारी, जितेंद्रिय अग्नि तथा सूर्य के समान तेजस्वी और तपः पूत अंतःकरण वाले महर्षि, मोक्षपरायण, इंद्रिय संयमी, संन्यासी तथा महान सौभाग्यशाली ब्रह्मवादी, ब्रह्मभूत महात्मा निवास करते थे। महातेजस्वी, बुद्धिमान, धर्मपुत्र युधिष्ठिर पवित्र और एकाग्रचित होकर भाइयों के साथ उन आश्रमवासी महर्षियों के पास गए। युधिष्ठिर को आश्रम में आया देख वे दिव्य ज्ञान संपन्न सब महर्षि अत्यंत प्रसन्न होकर उनसे मिले और उन्हें अनेक प्रकार के आशीर्वाद देने लगे। सदा वेदों के स्वाध्याय में तत्पर रहने वाले उन अग्नितुल्य तेजस्वी महात्माओं ने प्रसन्न होकर युधिष्ठिर का विधिपूर्वक सत्कार किया और उनके लिए पवित्र फलमूल, पुष्प और जल आदि सामग्री प्रस्तुत की। महर्षियों द्वारा प्रेम पूर्वक प्रस्तुत किए हुए उस आतिथ्य सत्कार को शुद्ध हृदय से ग्रहण करके धर्मराज युधिष्ठिर बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने भाइयों तथा Draupadi के साथ इंद्र भवन के समान मनोरम और दिव्य सुगंध से परिपूर्ण उस स्वर्ग सदृश शोभामयी पुण्यमय नर नारायण आश्रम में प्रवेश किया। अनघ उनके साथ ही वेद वेदांगों के पारंगत विद्वान सहस्त्रों ब्राह्मण भी प्रविष्ट हुए। धर्मात्मा युधिष्ठिर ने वहां भगवान नर नारायण का स्थान देखा, जो देवताओं और देवऋषियों से पूजित तथा भगीरथी गंगा से सुशोभित था। अर्थात हिमालय पर गिरने के बाद भगीरथी गंगा अनेक धाराओं में विभक्त होकर बहने लगी। उनकी सीधी धारा तो गंगोत्री से देवप्रयाग होती हुई हरिद्वार आई और अन्य धाराएं अन्य मार्गों से प्रवाहित होकर पुनः गंगा में ही मिल गई। उन्हीं की जो धारा Kailash और बद्रिका आश्रम के मार्ग से बहती आई है, उसका नाम अलकनंदा है। वह देवप्रयाग में आकर सीधी धारा में मिल गई है। इस प्रकार यद्यपि नरनारायण का स्थान अलकनंदा के ही तट पर है, तथापि वह मूलतः भगीरथी से अभिन्न ही है। इसलिए यहाँ मूल में भगीरथी शब्द से ही इसका उल्लेख किया गया है। नरश्रेष्ठ Pandav उस स्थान का दर्शन करते हुए वहां सब और सुखपूर्वक घूमने फिरने लगे। ब्रह्मर्षियों द्वारा सेवित जो अपने फलों से मधु की धारा बहाने वाला दिव्य वृक्ष था, उसके निकट जाकर महात्मा Pandav ब्राह्मणों के साथ वहां निवास करने लगे। उस समय वे सब महात्मा बड़ी प्रसन्नता के साथ वहां सुखपूर्वक रहने लगे। वहां सुवर्णमय शिखरों से सुशोभित और अनेक प्रकार के पक्षियों से युक्त मैनाक पर्वत था। वहीं शीतल जल से सुशोभित बिंदुसर नामक तालाब था।
वह सब देखते हुए Pandav Draupadi के साथ उस मनोहर उत्तम वन में विचरने लगे, जो सभी ऋतुओं के फूलों से सुशोभित हो रहा था। उस वन में सब ओर सुरमय वृक्ष दिखाई देते थे, जो विकसित फूलों से युक्त थे। उनकी शाखाएं फलों के बोझ से झुकी हुई थी। कोकिल पक्षियों से युक्त बहुसंख्यक वृक्षों के कारण उस वन की बड़ी शोभा होती थी। उपर्युक्त वृक्षों के पत्ते चिकने और सघन थे। उनकी छाया शीतल थी। वे मन को बड़े ही रमणीय लगते थे। उस वन में कितने ही विचित्र सरोवर भी थे, जो स्वच्छ जल से भरे हुए थे। खिले हुए उत्पल और कमल सब ओर से उनकी शोभा का विस्तार करते थे। उन मनोहर सरोवरों का दर्शन करते हुए Pandav वहां सानंद विचरने लगे। जन्मेजय Gandhamadan parvat पर पवित्र सुगंध से वासित सुखदायिनी वायु चल रही थी, जो Draupadi सहित पांडवों को आनंद निमग्न किए देती थी। पूर्वोक्त विशाल बद्री वृक्ष के समीप उत्तम तीर्थों से सुशोभित शीतल जल वाली भगीरथी गंगा बह रही थी। उसमें सुंदर कमल खिले हुए थे। उसके घाट मणियों और मूंगों से आबद्ध थे। अनेक प्रकार के वृक्ष उसके तट प्रांत की शोभा बढ़ा रहे थे। वह दिव्य पुष्पों से आच्छादित हो हृदय के हर्षोल्लास की वृद्धि कर रही थी। उसका दर्शन करके महात्मा पांडवों ने उस अत्यंत दुर्गम देवऋषि सेवित प्रदेश में भगीरथी के पवित्र जल में स्थित हो परम पवित्रता के साथ देवताओं, ऋषियों तथा पितरों का तर्पण किया। इस प्रकार प्रतिदिन तर्पण और जप आदि करते हुए वे पुरुषश्रेष्ठ कुरु कुल शिरोमणि वीर Pandav वहां ब्राह्मणों के साथ रहने लगे। देवताओं के समान कांतिमान नरश्रेष्ठ Pandav वहां Draupadi की विचित्र क्रीड़ाएं देखते हुए सुखपूर्वक रमन करने लगे। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।